हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय, जय माँ राज राजेश्वरी। धन्यवाद करता हूँ मैं भगवान शिव का, माँ राज राजेश्वरी का, इस माँ प्रकृति का, जिनकी कृपा से हम सभी लोग खुशहाली से इस प्रकृति में उपस्थित हैं। और धन्यवाद करता हूँ मैं अपने गुरुदेव जी का, श्री शिवांग मैठानी, जो अभी इस तालतोली धाम में उपस्थित हैं और आपके सामने जिनकी कृपा से मैं इस रूप में उपस्थित हूँ। आज का दिन सभी लोगों के लिए अति महत्वपूर्ण है और एक हर व्यक्ति के अंदर एक प्रतीक्षा होनी चाहिए, एक खुशी होनी चाहिए आज के दिन के लिए। आज का दिन 21 जून अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस के नाम से इस दिन को जाना जाता है। जिस प्रकार व्यक्ति के शरीर को जीवित रखने के लिए भोजन जरूरी है, उसी प्रकार व्यक्ति का जो जीवन है उसको खुशहाली जीने के लिए, एक सरल पूर्ण जीवन जीने के लिए योग जरूरी है। जहाँ योग शब्द का अर्थ होता है अपने आत्मा को परमात्मा से जोड़ना, अपने आप को भगवान से जोड़ना। मैं देखता हूँ आज का जो समाज है वो आस्था से दूर भाग रहा है, अपने इष्ट देवी देवताओं और अपनी जो भक्ति है उससे दूर भागता जा रहा है। इसका कारण यह है कि उनके जीवन में योग नहीं है, उनके जीवन में ये 21 जून नहीं है। एक बहुत बड़े संत हुए हैं, लेखक हुए हैं, जिन्होंने अपने योग सूत्र में लिखा है अथ योगानुशासनम, जहाँ इसका अर्थ होता है हम एक अनुशासन के साथ अभी से योग की शुरुआत करें। इन्होंने इस ग्रंथ में योग के बारे में बताया बताया है, योग के आठ अंग बताए हैं। वो आठ अंग इस प्रकार हैं: यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि। जहाँ हर व्यक्ति का एक लक्ष्य है, अपने घर का जो कामकाज है और अपने माता पिता की सेवा करना के साथ इन जो आठ अंग हैं इनको भी अपने जीवन में उतारें, जिनसे हमें जीवन जीने की जो कला है वो पता चलती है कि हमने अपने जीवन को कैसे एक सत्य के साथ जीना है। जहाँ महर्षि पतंजलि यम और नियम जो दो भाग हैं इनमें बता बताते हैं कि हमने अपना जीवन किस प्रकार जीना है। जहाँ यम के पाँच प्रकार हैं और यम नियम के भी पाँच प्रकार हैं। अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह, ये यम के पाँच प्रकार हैं। जहाँ अहिंसा का अर्थ होता है हमें किसी भी प्रकार मानसिक हो या शारीरिक हो हिंसा नहीं करनी, जो जीव जंतु हैं उन पर दया करनी है। स्वामी जी भी बताते हैं हमें मीट मांस या किसी भी ऐसी इसी किसी भी प्रकार की हिंसा नहीं करनी है जो हमारे शरीर के लिए, हमारे प्रकृति के लिए नुकसानदायक हो। दूसरा है सत्य। सत्य का अर्थ होता है सच्चाई।
किस प्रकार हमारा जो जीवन है, हमें अपने साथ सत्य को लेकर चलना है, हर मोड़ पे, हर व्यक्ति के साथ, अपने माता पिता के साथ, अपने दोस्तों के साथ एक सत्य के साथ रहना है, एक सच्चाई के साथ रहना है। हर हर शब्द हमें एक सच्चाई के साथ बोलना है, क्योंकि सत्य ही एक ऐसा मात्र रास्ता है जो हमें अनेकों मुसीबतों से बाहर निकालता है और हमें खुश रखता है। तीसरा है अस्तेय, जहाँ अस्तेय का अर्थ होता है चोरी न करना। चोरी का अर्थ चोरी मानसिक भी हो सकती है और शारीरिक रूप से भी चोरी हो सकती है। हम किसी भी व्यक्ति की मानसिक चोरी भी कर सकते हैं और शारीरिक अपने शरीर से किसी भी धन या विचार या किसी भी ऐसी वस्तु की चोरी कर सकते हैं उसे अस्तेय कहते हैं। चौथा है ब्रह्मचर्य, जहाँ इसका अर्थ होता है अपने इंद्रियों पर संयम करना, अपने जो हमारी पाँच क्रम क्रम इंद्रियाँ और पाँच जो ज्ञान इंद्रियाँ हैं उन पर नियंत्रण रखना, उनको अपने अनुसार चला, चलाना, ना कि अपने मन के अनुसार चलाना, यही ब्रह्मचर्य है। वह है अपरिग्रह, जहाँ अपरिग्रह का अर्थ होता है अपने आवश्यकता से ज़्यादा अपने पास धन या किसी भी वस्तु को संचित करना, जमा करना अपरिग्रह कहलाता है, जो हम, जो हर व्यक्ति को एक मुसीबत में डाल सकता है, एक चिंता में डाल सकता है। जिस प्रकार हमारी आवश्यकता उतनी नहीं है पर हमारे पास अनेकों वस्तुएँ हैं, तो हमारे जो विचार हैं उन वस्तुओं के प्रति ज़्यादा जाता है। हमारा जो जीवन है उन हमारा जो जीवन है, जो वस्तु हैं उन पे ज़्यादा लग जाता है कि हमारे पास वो वस्तु है, हमारे हमारा जो ज़्यादा समय है वो उसके बारे में सोचने में ज़्यादा लग जाता है, जिसके कारण हम चिंता में पड़ जाते हैं। आते हैं हम नियम पे, जहाँ नियम के भी पाँच प्रकार हैं: शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय, ईश्वर प्रणिधान। ईश्वर प्रणिधान। जहाँ पहला है शौच। शौच का अर्थ होता है शुद्धिकरण करना, जो दो जो दो रूप में होता है, मानसिक शुद्धिकरण और शारीरिक शुद्धिकरण। हम योग से भी अपने मानसिक मानसिक और शारीरिक शुद्धिकरण कर सकते हैं। जहाँ हम मन की शुद्धि किस किस प्रकार करते हैं, जैसे अच्छे विचार सोच के अपने मन को गलत रास्ते में जा रहा है तो उसे अच्छे रास्ते में ले जाना। हर व्यक्ति को पता होता है कि गलत क्या है, सही क्या है, उसको सही डायरेक्शन में ले जाना, ये है मानसिक शुद्धि। जहाँ योग का जो अभ्यास है उससे भी जहाँ आसन, प्राणायाम, ध्यान करके भी हम अपने मानसिक शुद्धि को कर सकते हैं। और जो हमारी शारीरिक शुद्धि है, जो शरीर की शुद्धि है, वो भी हम योग के अभ्यास को कर सकते हैं। जो आसन है उसके अभ्यास से हम अपने शरीर की शुद्धि कर सकते हैं। और जो नहाना, जो हमारा नित्य क्रम रहता है, सुबह को ब्रह्म मुहूर्त में उठना, नहाना जो रहता है, अपने माता पिता को प्रणाम करना, उससे भी हमारी जो शारीरिक और मानसिक शुद्धि है वो हो जाती है। दूसरा है संतोष, जहाँ संतोष का अर्थ होता है संतुष्ट रहना। जितना भी हमारे पास धन, गाड़ियाँ या कोई भी वस्तु है, उतने में ही संतुष्ट रहना, उतने में ही खुश रहना। तीसरा है तप, जहाँ तप का अर्थ होता है जो हमारा लक्ष्य है उसको पूरा सौ परसेंट उस पर फोकस करना, उस पर पूरा सौ परसेंट ध्यान देना। और जो हमारा लक्ष्य है उसके बीच में अनेकों समस्याएँ, अनेकों बाधाएँ आएँगी। उन बाधाओं को पार करते हुए अपने लक्ष्य तक पहुँचना ही तप है। चौथा और पांचवा है स्वाध्याय और ईश्वर प्रणिधान। जहाँ स्वाध्याय का अर्थ होता है अपने जीवन का अध्ययन करना और इसके साथ साथ जो हमारे यौगिक ग्रंथ हैं उसका अध्ययन करना। पांचवा है ईश्वर प्रणिधान। ईश्वर प्रणिधान का अर्थ होता है अपने जो इष्ट देवी देवताएँ अप, अप, ईश्वर पे आस्था रखना, विश्वास रखना ही ईश्वर प्रणिधान है। यही वो दस चीज़ें हैं जिनको हर व्यक्ति को अपने जीवन में अपनाने की आवश्यकता है। और मैं सौ परसेंट कह सकता हूँ अगर किसी व्यक्ति ने ये यम नियम अपने जीवन में अपना लिए तो उस व्यक्ति को कोई भी समस्या है, कोई भी बाधा उसके जीवन में नहीं आ सकती है। हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय, जय माँ राजराजेश्वरी।